मैं प्रकाश आपका स्वागत करते हैं आपके अपने currentHeaven के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज है 20 जुलाई, 20 जुलाई 2021 से जितने भी current affair के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बने हैं उसके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे इम्पोर्टेंट जीके और रिलेटेड फैक्ट। तो आप लास्ट तक बने रहिएगा और यह सेशन आप डेली सुबह छः बजे देख सकते हैं। यह सेशन सारे एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण होता है, चाहे जिस भी कॉम्पिटिटिव exam की आप तैयारी करते हों। चलिए तो हम आज के पहले क्वेश्चन से स्टार्ट कर लेते हैं। आज का पहला क्वेश्चन है दोस्तों, हाल ही में भारत के किस राज्य में शुरू हुआ पहला भिक्षु, हाँ दोस्तों भिक्षु यानी कि मॉन्क फ्रूट उत्पादन अभ्यास, मॉन्क फ्रूट उत्पादन अभ्यास भारत के किस राज्य में शुरू किया गया है दोस्तों? तो बता देंगे हिमाचल प्रदेश में शुरू किया गया है। दोस्तों चीन से भिक्षु फल जो एक गैर कैलोरी प्राकृतिक स्वीटनर के रूप में अपने गुणों के लिए जाना जाता है, यानी कि यह चीन का एक स्वीट पहल है आपका भिक्षु फल, और पहली बार भारत में इसका उत्पादन अभ्यास शुरू किया गया। मतलब किस प्रकार से इसका जलवायु रहेगा और किस प्रकार के जलवायु जलवायु में यह अपने आप को सर्वाइव कर पाएगा। तो सबसे पहले इसका परीक्षण हिमाचल प्रदेश में किया गया है। तो हिमाचल प्रदेश के बारे में आपको सब कुछ बताते हैं, याद रखिएगा। यह हिमाचल प्रदेश के पालमपुर स्थित वैज्ञानिक अनुसंधान और औद्योगिक प्रौद्योगिकी संस्थान हिमालय जैव संसाधन प्रौद्योगिकी संस्थान कुल्लू द्वारा फील्ड परीक्षण के लिए पेश किया गया था दोस्तों, याद रखेंगे, यह इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब यहाँ पे हम आपको बताते हैं हिमाचल प्रदेश के बारे में जितना हमें पता है। हिमाचल प्रदेश दोस्तों, हिमाचल प्रदेश का जो कैपिटल है शिमला है, आपको पता होना चाहिए। और यहाँ के सीएम हैं जयराम ठाकुर। दोस्तों अभी हाल ही में यहाँ के यहाँ के आपके जो राज्यपाल हुए हैं भंडारू दत्तात्रेय थे, उनको चेंज किया गया है। भंडारू दत्तात्रेय के जगह किसे बनाया गया है दोस्तों, बता देंगे राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर को, राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर को बनाया गया। अब जितने राज्यपाल बनाए गए हैं पहले हम उसके बारे में बता देते हैं, फिर आगे चलते हैं हिमाचल प्रदेश के बारे में और चीज़ें जानते हैं। दोस्तों कर्नाटक के जो नए राज्यपाल बनाए गए हैं थावर चंद्र गहलोत, थावर चंद्र गहलोत कर्नाटक के दोस्तों, याद रखेंगे। मध्य प्रदेश के मंगू भाई छगन भाई पटेल को बनाया गया है। हिमाचल प्रदेश के राजेंद्र विश्वनाथन आर्लेकर को बनाया गया। गोवा के पी एस श्रीधरन पिल्लई को बनाया गया। त्रिपुरा के सत्यदेव नारायण आर्य को बनाया गया है। हरियाणा के भंडारू दत्तात्रेय को बनाया गया, जो ये पहले हिमाचल प्रदेश के थे दोस्तों। झारखंड के रमेश बैस को बनाया गया, जो पहले यह त्रिपुरा के थे। मिजोरम के किसको बनाया गया दोस्तों, हरि बाबू कंभमपति, हरि बाबू कंभमपति। दोस्तों आप एक सेपरेट वीडियो देख सकते हैं ट्रिक वाला, जो कि एक सेपरेट current affair का वीडियो आता रहता है, आप वहां पे जाके देख सकते हैं, बिल्कुल ट्रिक से आपको चुटकी में याद हो जाएगा। चलिए और बात कर रहे हैं हिमाचल प्रदेश के बारे में। तो दोस्तों यहाँ पर 100% घरों में एलपीजी कनेक्शन वाला पहला राज्य बना दिया गया है, इसे मतलब बन गया है 100% घरों में एलपीजी कनेक्शन सुविधा देने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बना है। यहाँ पर ई पंचायत पुरस्कार 2020 जीता गया है इसके द्वारा दोस्तों, याद रखेंगे। सीएम, यहाँ के जो सीएम है, सीएम शहरी रोजगार गारंटी योजना के नाम से एक योजना शुरू किया गया है। दो लाख से अधिक नल जल कनेक्शन देने वाला योजना यहीं पर बनाया गया था दोस्तों। पर्वत धारा योजना यहाँ पर शुरू किया गया दोस्तों। यहाँ पर मुख्यमंत्री सेवा संकल्प हेल्पलाइन ग्यारह सौ यानी कि वन वन डबल जीरो की शुरुआत की गई थी। तो आपको पता है दोस्तों हिमाचल प्रदेश में बहुत सारे दर्रे हैं, है ना, तो याद रख सकते हैं एक ट्रिक से, रोहित रोहित बड़े सिप में चाय पीता है, इस ट्रिक से एक याद रख सकते हैं सारे दर्रे। रोहित एक बड़े सिप में चाय पीता है, तो बारालाचा दर्रा और सिपकिला दर्रा, यह दोनों दर्रे मोस्ट इंपॉर्टेंट है दोस्तों, जो पूछा जाता है हिमाचल प्रदेश में स्थित हैं। अगर आपको पूरी ज्योग्राफी बिल्कुल डिटेल में बिल्कुल फ्री देखनी है तो आप डेली सेशन एक होता है दोस्तों ज्योग्राफी का, फुल सेशन होता है सारे एग्जाम्स के लिए, आप वहाँ पे ज्वाइन हो जाया करिए डेली डेली तीन बजे दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं। हाल ही में सोशल मीडिया ने भारत में दूसरा क्लाउड रीजन लॉन्च किया है। किस सोशल मीडिया ने दूसरा क्लाउड मिशन भारत में लॉन्च किया है दोस्तों? बता देंगे गूगल, गूगल क्लाउड के नाम से लॉन्च किया गया है गूगल द्वारा दोस्तों। गूगल जो आपको पता है दोस्तों एक आपका सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है गूगल, जैसे कि हम सर्च इंजन भी बोल सकते हैं, सर्च इंजन बोलिए, है ना। गूगल ने भारत को पूरे एशिया प्रशांत क्षेत्र में ग्राहकों और सार्वजनिक क्षेत्रों के लिए दिल्ली यानी कि एनसीआर में अपना नया क्लाउड क्षेत्र लॉन्च करने की घोषणा की है दोस्तों। नए क्षेत्र के साथ देश में काम करने वाले ग्राहकों को कम विलंबता और अप, उनके क्लाउड आधारित वर्कलोड और डेटा के उच्च प्रदर्शन से लाभ होगा। दोस्तों यहाँ पे गूगल की बात हुई है और फेसबुक की बात हमने भी किया है, यहाँ पे ट्विटर का और व्हाट्सएप का, सबके बारे में आपको बताते हैं। जो गूगल की स्थापना हुई थी चार सितंबर उन्नीस सौ अंठानवे को हुआ था। इसका हेडक्वार्टर कैलिफोर्निया में है यूएसए के। इसके सीईओ और हेड जो हैं दोस्तों सुंदर पिचाई हैं और इसके संस्थापक लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन हैं, याद रखेंगे। फेसबुक की बात हुई है तो फेसबुक आपको पता है दोस्तों पूरे देश में, पूरे वर्ल्ड में, पूरे दुनिया में दोस्तों अगर बात करें तो पाँचवें नंबर के सबसे अमीर आदमी आपके फेसबुक के मालिक हैं, जिनका नाम है मार्क जुकरबर्ग। यही संस्थापक हैं, यही सीईओ और यही हेड हैं, याद रखेंगे। और फेसबुक दोस्तों, फेसबुक की स्थापना जो हुई थी फरवरी 2004 में हुआ था, फरवरी 2004 में हुआ था। इसका हेडक्वार्टर यूएसए में है, याद रखेंगे। और ट्विटर की बात हुआ तो ट्विटर अभी बहुत ज़्यादा चर्चा में है, तो यहाँ से प्रश्न बनेंगे। ट्विटर की स्थापना जो हुआ था 21 मार्च 2006 को हुआ था, याद रखेंगे। उन्नीस सौ अंठानवे में गूगल का, 2004 में फेसबुक का और 2006 में ट्विटर का। और इसके हेडक्वार्टर दोस्तों कैलिफोर्निया यूएसए में ही है। संस्थापक और सीईओ इसके हैं चार लोग। संस्थापक के समय तो चार लोग थे, लेकिन इस समय जो सीईओ हैं जैक डॉर्सी हैं, याद रखेंगे। जैक डॉर्सी इस समय ट्विटर के सीईओ हैं दोस्तों। लेकिन संस्थापक के तौर पर देखेंगे तो चार लोग थे, उनका नाम याद रखेंगे Jack Dorsey, Neon Glass, Biz Stone, Evan Williams, ये चारों लोग थे। अगर व्हाट्सएप की बात हुई तो व्हाट्सएप हमेशा आप लोग यूज करते रहते हैं। व्हाट्सएप की स्थापना 2009 में हुआ था। फाउंडर जैक जैन कौन और ब्रेन एक्शन है दोस्तों। इसके सीईओ इस समय है विल कैटचार्ट और headquarter Mountain View, Mountain View California के यूएसए में है दोस्तों, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ।
हाल ही में किसे मिलेगा ओलंपिक पुरस्कार दोस्तों? किसे मिलेगा ओलंपिक पुरस्कार? आपको पता है दोस्तों, ओलंपिक का कह लीजिए कि स्टार्ट होने वाला है आपका 2021 वाला ओलंपिक, जो 2020 में होने वाला था, लेकिन 2021 में होगा दोस्तों। कहाँ पे होगा? जापान में होगा दोस्तों। इस बात को याद रखेंगे। जो शीतकालीन ओलंपिक होगा दोस्तों, वह हमारा चीन में होगा या 2022 में होगा शीतकालीन। और लेकिन 2021 वाला जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होता है वह जापान में होगा। अगला 2024 में जो होगा वो फ्रांस में होगा। फिर उसके वाला नेक्स्ट, उसके बाद नेक्स्ट जो होगा 2028 में वह फ्रांस में होगा, फ्रांस के पेरिस में। फिर उसके बाद नेक्स्ट जो होगा दोस्तों, याद रखेंगे, देखिए 2024 वाला कहाँ पे होगा? पहले 2021 वाला जापान में, 2024 वाला फ्रांस में, 2028 वाला अमेरिका में होगा, अमेरिका और कनाडा में, 2032 वाला भारत में होगा। ये बात याद रखेंगे। जो इसका राइट आंसर होगा दोस्तों क्या हो जाएगा तो बता देंगे मोहम्मद यूनुस। मोहम्मद यूनुस को यह पुरस्कार दिया जाएगा दोस्तों। दोस्तों यह नोबेल पुरस्कार विजेता भी रह चुके हैं, इस बात को याद रखेंगे। आपको नोबेल पुरस्कार विजेता के बारे में बताएंगे, लेकिन इसके पहले आप याद रखेंगे टोक्यो खेलों के ओलंपिक लॉरेल प्राप्त करेंगे। अब याद रखेंगे टोक्यो खेलों के ओलंपिक लॉरेल किसे मिलेगा दोस्तों? यूसुफ, मोहम्मद यूनुस को मिलेगा। मोहम्मद यूनुस, यूसुफ नहीं, मोहम्मद यूनुस को मिलेगा। यहाँ पे पहले बांग्लादेश की बात हुआ है तो बांग्लादेश के पीएम शेख हसीना जी हैं और शेख हसीना के ही पिताजी थे जिनके कारण यह बांग्लादेश आज़ाद हुआ था दोस्तों। कब? 26 मार्च 1971 में। उनका नाम था मुजीबुर रहमान। क्या नाम था? मुजीबुर रहमान दोस्तों। वह 26 मार्च 1971 को अपने अधिकार की लड़ाई की और भारत बांग्लादेश के आज़ाद के लिए पाकिस्तान से लड़ाई लड़ता है दोस्तों। 1971 वाला लड़ाई भारत और पाकिस्तान के बीच होता है, भारत जीत गया था। याद रखेंगे लगभग नब्बे हज़ार सैनिकों को बंदी बना लिया गया था भारत द्वारा पाकिस्तान का। याद रखेंगे कैपिटल दोस्तों बांग्लादेश का ढाका है, करेंट यहाँ की करेंसी क्या है? टका है, और राष्ट्रपति यहाँ के अब्दुल हमीद हैं और पीएम फिलहाल में शेख हसीना जी ही हैं दोस्तों, याद रखेंगे। अगर बात करें दोस्तों सबसे पहला नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया था तो बता देंगे रविंद्रनाथ टैगोर जी को दिया गया था, जो कि 1910 में इनकी एक दोस्तों काव्य संग्रह था गीतांजलि, उसके लिए इनको 1913 में दिया गया था। लेकिन बात करें भौतिक के फील्ड में सबसे पहले किसे दिया गया है, बताएंगे सी वी रमन को दिया गया है 1930 में। हरविंद हरगोविंद खुराना को दोस्तों इनको चिकित्सा के फील्ड में मिला है 1968 में, मदर टेरेसा को 1979 में, सुब्रमण्यम चंद्रशेखर को 1983 में और अमर्त्य सेन को 1998 में, वी एस नायपाल को 2001 में, वेंकट रमन वेंकट रमन कहिए या फिर रामकृष्ण कहिए, दोनों सेम है दोस्तों, इनको मिला था 2009 में। और कैलाश सत्यार्थी को दोस्तों मिला था पाकिस्तान के मलाला यूसुफजई के साथ, जो कि सबसे कम उम्र की नोबेल नोबेल पुरस्कार पाने वाली थी, 2014 में दिया गया था दोस्तों। 1937, 1938, 1939 और 47 और 1948 में गांधी जी को नामित किया गया, लेकिन इनको मिला नहीं था दोस्तों, इस बात को भी याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न की तरफ। हाल ही में कांस्य पुरस्कार 2021 के विजेता कौन है दोस्तों? इसके लिए एक फुल वीडियो हम सेपरेट लाएंगे जो अभी हाल ही में लॉन्च किया गया है कांस्य पुरस्कार दोस्तों, इसको याद रख लेंगे। जूलिया डुकोर्न को दिया गया है। जूलिया डुकोर्न को कांस्य पुरस्कार 2021 के विजेता है दोस्तों। किस फिल्म के लिए है इनको दिया गया है? टाइटन फिल्म के लिए इनको नामित किया गया दोस्तों, ये बात याद रखेंगे दोस्तों। पहली बार या फिर कह लेंगे पहला जो मिला था जेन कैंपिन्स को मिला था नाइन्टी थ्री से, याद रखेंगे, मतलब कि तब से ही यह पुरस्कार स्टार्ट है, कांस फिल्म फेस्टिवल पुरस्कार, जो कि 17 जुलाई 2021 को यह पुरस्कार, ये पुरस्कार समारोह हुआ। पुरस्कार समारोह में दोस्तों टाइटन फिल्म के लिए जूलिया डुरकोन को यह पुरस्कार मिला दोस्तों, याद रखेंगे। अगर बात करें ग्रांड प्रिक्स में किसको दिया गया तो बता देंगे ए हीरो ईरान के लिए असगर फहरी फरहादी को दिया गया, फरहादी को दिया गया दोस्तों, याद रखेंगे। इसमें सर्वश्रेष्ठ जो निर्देशक हैं लेओस कैरेक्स एनेट जो फ्रांस के, इनको दिया गया। और सर्व सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए दोस्तों रेनेट रिनस्वे रिंसवे को दिया गया। और सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए कालेब लैंड्री जोन्स को दिया गया। इसके लिए सेपरेट वीडियो लाएंगे, आप वहां पे देख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट पेज पर, हाल ही में ब्रिटिश ग्रांड प्रिक्स 2021 किसने जीता है दोस्तों, तो बता देंगे लुइस हैमिल्टन, जो कि फार्मूला वन मर्सिडीज के ड्राइवर हैं ब्रिटेन के दोस्तों, यह जीते हैं, याद रखेंगे। इनका दोस्तों यह नाइन्टी नाइनवां खिताब होगा इस बार, नाइन्टी नाइनवां खिताब होगा दोस्तों, यानी कि इनका यह निन्यानवे नंबर का खिताब होगा यह जीतने जीतने के बाद, याद रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट। हाल ही में जम्मू कश्मीर और लद्दाख के उच्च न्यायालय का नाम बदलकर क्या रख दिया गया है दोस्तों, तो बता देंगे रख दिया गया जम्मू और कश्मीर और लद्दाख का उच्च न्यायालय दोस्तों, याद रख लेंगे, यह इंपॉर्टेंट है क्योंकि हाल ही में यानी कि लगभग दो साल पहले पाँच पाँच अगस्त 2019 को इन दोनों को यूटी बना दिया गया था, यूटी का करार दे दिया गया था। तो याद रखेंगे इसका इसका दोस्तों उच्च न्यायालय भी चेंज हो गया है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख उच्च न्यायालय। अगर बात करें दोस्तों केंद्र शासित प्रदेश यानी कि जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल इसमें कौन है, तो मनोज सिन्हा जी हैं, और लद्दाख के उपराज्यपाल दोस्तों आर के माथुर यानी कि राधा कृष्ण माथुर जी हैं। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। हाल ही में अमेरिका, अफगानिस्तान, उज्बेकिस्तान किस देश के साथ मिलकर क्वाड ग्रुप बनाने पर सहमति जता रहे हैं दोस्तों, तो बता देंगे यह जता रहे हैं दोस्तों पाकिस्तान के साथ मिलकर। पाकिस्तान, अमेरिका, अफगानिस्तान और उज्बेकिस्तान, ये चारों देश मिलकर दोस्तों जो चीन है, चीन के मंसूबे पर पानी फेरने के लिए दोस्तों यह ग्रुप बना रहे हैं जिसका नाम है क्वाड ग्रुप दोस्तों। क्वाड ग्रुप एक और चलता है जो कि अमेरिका, भारत, ऑस्ट्रेलिया और जापान के बीच चलता है दोस्तों। याद रखेंगे कौन कौन सा देश है, ऑस्ट्रेलिया, भारत, जापान और अमेरिका के बीच एक क्वाड ग्रुप चलता है, जो हिंद महासागर के बेल्ट में जितने भी इनिशिएटिव्स चल रहे हैं, one belt one road initiative China का, उसको नाको नामुमकिन करने के लिए यह बेल्ट चलाया गया दोस्तों, यह क्वाड बनाया गया था। लेकिन एक और अभी फ़िलहाल में बनाया जा रहा है दोस्तों अमेरिका, अफगानिस्तान, पाकिस्तान और उज्बेकिस्तान द्वारा, जो कि मध्य एशिया में जितने भी इसके इनिशिएटिव हो रहे हैं वन बेल्ट या फिर जितने उत्पात मचाए जा रहे हैं चीन द्वारा, उसको रोकने के लिए, उसको नाकाम करने के लिए दोस्तों। याद रखेंगे जो चीन का दोस्तों जो यहाँ का राष्ट्रपति है चीन का, चीनी 2013 में यह सत्ता में आया था शी जिनपिंग, इसने एक पहल स्टार्ट किया था, उसका नाम था बी आर आई, है ना, बी आर आई एक बहु बहु अरब डॉलर की संपत्ति से यह स्टार्ट किया गया था, जो कि पूरे एशिया को और जितना हिंद महासागर इसको एक मोती की माला में गुथ देना दोस्तों, उसी को उसी के मंसूबे पर पानी फेरने के लिए यह रणनीति बनाई जा रही है पूरे विश्व द्वारा, ये चीज़ याद रखेंगे। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। हाल ही में नेल्सन मंडेला अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया दोस्तों, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, हम आपको इसके बारे में बहुत कुछ बताने वाले हैं। पूरा दोस्तों आपको बताने वाले हैं इनको कब भारत रत्न दिया जाता है या क्यों इंपॉर्टेंट है, संयुक्त राष्ट्र के बारे में सब कुछ बताने वाले हैं, ध्यान सुनिएगा। ये तो 18 जुलाई को मनाया जाता है दोस्तों। यह गांधी जी के सहयोगी भी रहे हैं, कल लीजिए गांधी जी इनसे बहुत प्यार करते थे, इनसे बहुत लगाव था गांधी जी का, और गांधी जी के पास आश्रम के पास इनकी भी एक तरह से आश्रम बनाया गया है दोस्तों, यानी कि कहाँ पर, साबरमती।
आश्रम के जस्ट बगल में। दोस्तों अगर बात करें 18 जुलाई, यह कहाँ के थे पहले तो बता देंगे अफ्रीका के दोस्तों, साउथ अफ्रीका के। अब ध्यान सुनिएगा, संयुक्त राष्ट्र की बात हुआ है तो संयुक्त राष्ट्र के बारे में अगर बात करें तो उसकी स्थापना दोस्तों संयुक्त राष्ट्र की जो हुई थी 24 अक्टूबर 1945 को हुआ था। यह 50 राष्ट्रों की प्रतिनिधित्व प्रतिनिधित्व से इसका आ, मतलब कि कर्जीय गठन हुआ था, यानी कि इक्यावन था। एक और राष्ट्र लास्ट में जाके जुड़ जाता है, इसमें भारत भी सम्मिलित था। अगर बात करें इसमें फिलहाल में कितने देश हैं तो एक सौ तिरानवे देश हैं। इसका हेडक्वार्टर दोस्तों न्यूयॉर्क शहर में स्थित है, याद रखेंगे। इसमें पांच ऑफिशियल भाषा हैं, कौन कौन से? अंग्रेजी, फ्रेंच, चीनी, रशियन, अरबी और स्पेनिश। इसके कार्यकारी भाषा दो हैं, अंग्रेजी और फ्रेंच हैं दोस्तों। इसमें पाँच, इसके सुरक्षा परिषद में दोस्तों पाँच अस्थायी सदस्य और जो दस हैं अस्थायी सदस्य होते हैं, मतलब टोटल पंद्रह सदस्य होते हैं। पंद्रह में जो दस होते हैं वो हर दो साल पे चुने जाते हैं और जो पाँच हैं वह हमेशा अस्थायी रूप से बने रहते हैं। उनका नाम याद रख लेंगे, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस और चीन दोस्तों। अगर बात करें पहले जो इसके संयुक्त राष्ट्र के महासचिव थे उनका नाम था त्रिगवेली, जो कि नॉर्वे के थे। इसमें फिलहाल में कौन है तो अंटोनियो गुतरेस, जो कि पुर्तगाल देश के हैं। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पर हम आपको बात करें आपसे अगर भारत रत्ना के बारे में तो ध्यान से सुनिएगा। भारत रत्ना के बारे में, भारत रत्ना की जो शुरुआत हुई थी 1954 में हुआ था दोस्तों, याद रखेंगे। जब भारत रत्ना की शुरुआत हुआ था तो उसी समय पद्म विभूषण और पद्म भूषण और पद्मश्री का भी शुरुआत हुआ था, जो कि प्रथम, द्वितीय, तृतीय, चतुर्थ सिविलियन अवार्ड के रूप में जाने जाते हैं। अगर बात करें जनता पार्टी द्वारा 1977 में यह भारत रत्ना बंद कर दिया गया था, लेकिन 1980 में फिर कांग्रेस की सरकार आती है, इसे फिर से शुरू कर दिया जाता है। अगर बात करें दोस्तों पहला जो आपका पहला सबसे भारत रत्ना था वो तीन लोग को दिया गया था, किसको किसको? तो डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन, चक्रवर्ती राजगोपालाचारी और चंद्रशेखर वेंकटरमन को। दोस्तों याद रखेंगे सबसे पहले जो प्राइम मिनिस्टर थे हमारे जवाहरलाल नेहरू को, इनको 1955 में दिया गया था। इनके साथ दो लोग और थे, मोक्षगुंडम विश्वेश्वरैया और डॉक्टर भगवत भगवान दास, इनको दिया गया था। अगर बात करें दोस्तों सबसे पहले मरणोपरांत किसे दिया गया था तो बता देंगे लाल बहादुर शास्त्री, जो कि सबसे पहले मरणोपरांत पाने वाले थे, पहले सॉरी दूसरे प्राइम मिनिस्टर और सबसे पहला मरणोपरांत इनको दिया गया था। इंदिरा गांधी जो पहली महिला थी उन्नीस सौ इकहत्तर में इनको दिया गया था दोस्तों, याद रखेंगे। 1980 में मदर टेरेसा जी को दिया गया था। और पहले फॉरेनर, जो पहले फॉरेनर थे, पहले विदेशी थे, उन्नीस सौ सत्तासी में खान अब्दुल गफ्फार खान को दिया गया था, जो कि पहले हमारे शिक्षा मंत्री भी थे दोस्तों, याद रखेंगे। अगर बात करें दोस्तों अगर 1988 में किसे दिया गया था तो बता देंगे रामचंद्रन को दिया गया था। अगर बात करें दोस्तों यहाँ पे आ जाता है मंडेला की बात तो बता देंगे 1990 में दो लोग को दिया गया था, भीमराव अंबेडकर जो पहले आपके विधि विधि अधिकारी थे दोस्तों उनको, और नेल्सन मंडेला को दिया गया था, दोनों लोग को। नेल्सन मंडेला दूसरे विदेशी रहते हैं दोस्तों, या यह भी याद रखेंगे, पूछा जा सकता है। उन्नीस सौ इक्यानवे में राजीव गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल और मोरारजी देसाई को दिया जाता है। मोरारजी देसाई दोस्तों सबसे बुजुर्ग पीएम हैं भारत के, याद रखेंगे, और पहले गैर कांग्रेसी सरकार के भी यह हेड रहते हैं, यह भी याद रखेंगे, जो कि 1978 में इनका सरकार बनता है, उन्नीस सौ सतहत्तर अठहत्तर में दोस्तों। दोस्तों इसके बाद मौलाना अबुल कलाम आज़ाद को दिया जाता है, यह चीज़ याद रखेंगे उन्नीस सौ बानवे में, और टाटा सत्यजीत रे के साथ। और उसके बाद दोस्तों सबसे जो यंगेस्ट हैं आपको पता है सचिन तेंदुलकर जी, जो कि उन्नीस दो हज़ार चौदह में इनको दिया जाता है, और दो हज़ार में दो लोग को दिया गया दोस्तों। किसको किसको? अटल बिहारी वाजपेयी और मदन मोहन मालवीय को। 2019 के बाद अभी तक नहीं दिया गया भारत रत्न पुरस्कार दोस्तों कोविड के कारण। तो 2019 में तीन लोग को मिला, जो हमारे प्रणब मुखर्जी पूर्व राष्ट्रपति हैं दोस्तों, जिनका निधन हो गया है, नानाजी देशमुख और भूपेन हजारिका, इनके साथ मिला था हमारे प्रणब मुखर्जी जी को। इतनी बात आप यहाँ से याद रखेंगे। चलते हैं अगले प्रश्न की तरफ। हाल ही में W W F U N E P की रिपोर्ट के रिपोर्ट में कितने परसेंट टाइगर रेंज क्षेत्रों से बाहर हैं दोस्तों, घूम रहे हैं यानी, तो बता देंगे 35% दोस्तों, याद रखेंगे। चलते हैं दोस्तों, जैव जो, जो जंतु संरक्षण अधिनियम आया था 1972, यह भी याद रखेंगे, जो आपसे exam में पूछा जा सकता है। चलिए, हाल ही में कौशल भारत मिशन की कौन सी वर्षगांठ पीएम मोदी जी द्वारा मनाया गया दोस्तों, संबोधित किया गया, तो बता देंगे छठा आज का क्वेश्चन ऑफ the day. हाल ही में भारत ने त्रिपक्षीय अभ्यास टी टी एक्स 2021 किसके साथ किया है, इसका राइट आंसर आप जरूर बताएंगे दोस्तों। वीडियो सेशन अगर आपको अच्छा लगता है तो आप डेली इसको देखिए छः बजे और शेयर जरूर कर दिया करिए दोस्तों, जिससे कि आपके साथी इससे जुड़ सकें। धन्यवाद मित्रों।